कप हेलो स्टूडेंटस आज हम लोग डिसकस करेंगे अब प्रॉपर्टि ऊफ चार्जिस और इससे पहले हम्योंते विडियो बनाये राफ चार्ज तो आप प्लीज इस से पहले उसको जाकर देख लीजे ओर आि इससे स्टार्ट करते है हमरो प्रॉपर्टी ओ चार्जेस में तो प्रॉपर्टी ओंडिश हो तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, फर्स्ट प्रोपर्टी का होगा है एडिटिव, एडिटिव इन नेचर, ओकी, यानि कि किसी बॉड़ी के उपर चार्ज होगा, तो वो उसके एलजेब्रिक सम के बरापर होगा, तो किसी बॉड़ी के उपर टोटल चार्ज होगा, तो इसका मतलब यह हो गया, कि किसी बॉड़ी के उपर अगर टोटल चार्ज होगा, वो किस के बरापर होगा, सभी चार्ज के बरापर, तो अगर मालने ते 3 कूलम है मारपास, या 4 कूलम है, या 7 कूलम है, और चौथा चार्ज हमारे पास माने ते एट खुड़ों तो अब इसको अगर हम ध्यान से देखेंगे तो इस बोड़ी के ऊपर क्या हुआ टोटल चार्ज टोटल चार्ज टोटल चार्ज इस एकल टो सम अफ ओल चार्ज अन्या या अलजेब्रिक सम अफ ओल चार्ज तो थ्री माइनस फूर प्लस सेवन प्लस एट तो यह कितना हो जाएगा हाँ सेवन प्लस एट फिफटीन अटीन एटीन में से पोड़ गया तो फूर्ट फस फोर्टीन कुशन क्यू टोटल इसको टोटीन कुशन तो इसका मत्तल यह हो गया किसी बोड़ी के ऊपर जो टोटल चार्ज होंगे उनके सम के बराबर होगा तो तो इस इस नोन ऐस एलजबरिक सम आप चार्ज प्लिए लोकी सेकंड प्रोपर्टी है मार पास सेकंड प्रोपर्टी एक वांट इसेशन ऊके पास्माने दिश्णी मातिशन और सबस्क्राइब करतें दो चीजए डिस्क्रीट एंद कंटिनेर्स तो सबसे पहले बात करते हैं कंटिने इस का है कंटिनीव स्फ्रो मींजा लगातार फ्लो होता रहे ठीक है जिसमें एक इवेंट और दूसरे के इवेंट की बीच में खतम होने और शुरु होने का time in entrevail पता ना हो लेकिन practitioner की बात करें तो different में well-defined intervals होते हैं या events होते हैं तो एक khatm होगया दूसरा शुरू हो रहा है फिर दूसरा खतम हो रह तीश्या शुरू हो रहा है तो ये clearly distinguished हो तो ऐसे ऐसे फॉंक्शन या ऐसे इंटरवल को लोग डिस्क्रीट बोलते हैं तो क्वांटाइजेशन आफ चार्ज की बात करें तो किसी भी बॉड़ी के ऊपर चार्ज जा रहा है या किसी बॉड़ी पर चार्ज आ रहा है तो इलेक्ट्रोंस के नेचरल नंबर के बहुत है क्लियर कंप्लीट एक ली क्लिप्रों जाएगा या कबलेट एक लेक्ट्रों नहीं जाएगा आपस आफ सी बात zijë तो कॉंटेनजेशन आफ चार्ज की बात करें टो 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 to plus minus n e the total charge kiske paravar hoga plus minus n e where e stands for charge on electron on electrons or any of the natural number and q stands for total charge clear so this is known as quantization of charge the quantization of charge the total charge is equal to plus minus n e there take example that the question how many electrons will make one column charge okay so electrons will make one column charge तो इसको अगर हम लोग देखें ऐसे तो टोटल चार्ज इसकल तो वन खूलम और n is equal to we have to find इसमें number of electron कितने electron है वो खोजना है किसके लिए चार्ज आपका वन खूलम हो जाए तो वन कूलम चार्ज करने के लिए कितने electron की जोड़ता है तो इसका formula होई q is equal to plus minus n e इसको अगर और हम लोग ध्यान से देखें तो 1 is equal to n into 1.6 into 10 days to power minus 19 तो इसको अगर हम लोग ऐसे लिख सकते है n is equal to 1 upon 1.6 into 10 days to power minus 19 इसको और देखें ध्यान से तो 100 upon 16 into 10 days to power 18 यह उपर चला गया तो minus 19 plus 19 हो गया और यह decimal रिलेस किये तो 100 clear तो यह हो जागा 6.25 into 10 days to power 18 clear तो एक कूलम एलक्ट्रोंस एक कूलम चार्ज के लिए इतने एलक्ट्रोंस का क्लेक्शन होने जब हो गया है clear तो इस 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 नोन स्कॉंटिशन आफ चार्ज के लिए तो एक और एक्जम्बल देखते है और कोशन है मार पास हाओ मैनी चार्जेस इस इन टू फिफ्टी ग्रैम ओफ वॉर्टर तो इसमें कुश्चिन कह रहा है कि धाइसो ग्राम पानी में कितने चार्जेस होंगे तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं एज एटीन ग्रैम इस इकल टू बन मॉल इस इकल टू शिक्स पॉइंट की रो टू टू इंटू 10 देस टू पावर 23 मॉलिक्यूल्स ग्रैम अतोमिक ग्रैम मॉलिक्यूलर मास के अकॉर्डिंग एस टोटल चार्ज इस इकल टू 250 डिवादेट वाइटी टोटल नूमर आप मॉल्स हो गया इंटू एक मॉल में कितना इलेक्रों सो था है या मॉलिक्यूल से तो 6.22 इंटू 10 देस टू पावर 23 क्लियर ओके तो अब यह तो होगे कितने हमारे पास मॉलिक्यूल्स होगे धाइसो ग्राम वाटर में क्लियर तब हम लोग जानते हैं एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने इलेक्रोंस होते हैं एच्टो में एच्टो में क्लियर एकल टू टू टैन इलेक्रोंस दो हीड्रोजन के और 8 ऑक्सीजन के तो टोटल चार्ज पार्टिकल्स चार्ज पार्टिकल्स के लिए टोटल इलेक्रोंस और 10 अच्रोंस हिसको ओर एजीली देखते हैं तो 250 into 622 divided by 18 into 10 days to power 24 decimal other than each 100 take your sector 0-0 कटा 2-5 जा 2-2 जा 2 होगे 5 और ये 5 जा क्लियर तो फिर ये भी कड़ गया 311 तो मुल्टिप्लाइ कर लेता है तो 5 5 15 divided by 18 into 10 days to power 24 तो चलिए डिवाइड करते हैं स्कॉर 0-2-2 क्लियर तो 0-2-2 हो गया यह आपे तो एक और 0 क्लियर तो एक और 0 की साथ चलते हैं तो फिर आपको डिवाइड करते हैं तो यह होगे हमरे पास 5 3 15 और 5 6 तो 5 3 1 1 क्लियर और फिर से इसको डिवाइड करते हैं तो यह नियर बाउट आजाएगा यह नियर बाउट आजाएगा यह नियर बाउट एट इन्टू 10 days to power 24 एलेक्ट्रोंस क्लियर इस तरकी की बाते होगी तो हाँ मैने इलेक्ट्रोंस इन्टू 150 ग्राम्स तो नियर ली 18 to 10 days to power 24 एलेक्ट्रोंस और अगर चार्ज निकाला है तो इलेक्रोंस से मुल्टिप्लाइब करें हैं क्लियर अब बात करते हैं हम लोग कंड़क्टर का और इंसुलेटर का तो बैसिकली कंड़क्टर क्या होता है और इंसुलेटर क्या होता है उसकी डिसकस करें तो अगर हम हम लोग माइन्यूटली अबजर्व करें तो कंड़क्टर वो मेटेरियल्स होते हैं जिसमें सी एलेक्ट्रसिटी इजिली पास करता है और इंसुलेटर वो होते हैं जिसमें सी एलेक्ट्रसिटी पास नहीं करता है यह बहुत कम करता है तो कंड़क्टर को अगर हम लोग पिअटमिक लेवल पे देखें तो कंडॉक्टर क्या अगंतर मॉस्ट और्वित में फ्री ईलक्रॉंस एवलेबल होते हैं और ये फ्री ईलक्टर्ги रते हैं क्नक्र्टर में फ्री ऐलेट्रांस की विजए से जब इसको बैटरी के साथ अड़स्ट करतें तो पॉजिटी टर्मिनल की तरफ इलेक्ट्रॉंज जो रहा ह charcoal दें उब अंदध्र में ऐसरी एलक्टॉंज जो लुगते हैं जब इसको बैटरी के साथ लिप साथ करते तो पॉजटील यह मत रहते रहे तो यह कनड повтор कि तरफ ते आए Radio और कर conductor वो materials हैं जिसमें electricity easily pass करता है और इंसुलेटर वो material है जिसमें almost zero electricity flow करता है clear चलिए है तो conductor का example metals इंसुलेटर का example हो गया आपका यह प्लास्टिक वूड पेपर एक्सेक्टर क्लिया है कूल्म्स लॉओ क्लियर सबसे इंपोर्टेंट अब बात करते हैं कूल्म्स लॉओ का ओके देखें प्रॉपर्पर्टी ऑफ चार्ज में हम लोग ने पढ़ा है सेम चार्ज रिपेल इच अदर अपोजिट चार्ज एट्रैक्ट इच अदर क्लियर तो यह force of attraction और रिपल्शन कितना स्ट्रॉंग है उसको बतलाने के लिए कूलम्स लॉओ का इस्तेमाल करता है क्लियर तो कूलम्स लॉओ क्या कहता है कि यह अगर इन दोनों को देखे ध्याल से तो force of attraction और repulsion directly proportional to charges if the jada charge of the jada force of experience yoga or f directly proportional to one by r square clear jitta jada distance over the jada force come with a clear to according to Coulomb's law the force of interaction between two charges directly proportional to their charges and inversely proportional to square of their distance यानि कि दो charge के बीच में जो force होगा वो charge के directly proportional होगा समाना नुपाती और दोनों charge के बीच में distance का square के inversely proportional होगा यानि कि square के inversely proportional के इन दोनों को एक साथ लिख सकते हैं f directly proportional to q1 q2 by r square clear तो इन दोनों को अगर proportionality sign है नहीं होगा तो constant से multiply करना पड़ेगा तो f is equal to k q1 q2 by r square clear यह है Coolems law where k is equal to 9 into 10 raise to power 9 that constant is fixed for air clear or k is equal to 1 upon 4 pi epsilon not is ka value hata 9 into 10 raise to power 9 clear तो यहां epsilon not care you have a permittivity of the space जिसमें experiment carry on ho रहा है clear तो यह permittivity of the space जो है वो मीडियम की प्रोपर्टी clear तो coulomb's law यह हमारे पास तो simply फिर से बात करते हैं coulomb's law क्या कहता है the force of interaction between two charges is directly proportional to the charge and inversely proportional to square of their distance clear चलिये अभी एक क्वेशन देखते हैं फिर आगे बढ़ते हैं okay find the force of force between two electrons separated by one meter okay यह question है अब देखते हैं क्या होता है तो find the force between two electrons separated by one meter clear तो let us suppose माल लेते हैं हमार पास एक electron यहां पर है दूसरा electron यहां पर है और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस किता आर इसको नेटर तो एस इस इसको पावर मारी नेटीन फूल्म तो यह वोगे q1 एसको q1 लिख सकते हैं और यह q2 भी इस इसके बराबर है 1.6 इंटो नेटीन पर मानेश नेटीन फूलम q2 clear r is equal to 1 meter तो as f is equal to k q1 q2 by r square तो k का value कितना है 9 into 10 raise to power 9 1.6 into 10 raise to power minus 19 into 1.6 into 10 raise to power minus 19 divided by 1 का square clear यह हो गया charge q1 q2 अब इसको multiply कर लेते हैं तो यह 9 into 16 into 16 into 10 raise to power यह decimal नाता तो 20 minus 20 minus 20 तो minus 40 16 16 जा 256 into 10 raise to power minus 40 तो multiply करते हैं 9 से तो 405 तो यह हो गया इंटो 10 raise to power यहां पर decimal तो एक दो तीम यहां लगा ने थे तो तो minus 37 newton clear तो यह हो गया वारे पास force तो f is equal to 2.304 into 10 raise to power minus 37 newton clear तो यह है आपके एक्जम्पल्स try career questions or practice career thank you for watching